हेल फ्रेंस इस वीडियो में आपसे बात करने वाल है बहुत ही मसालेदार तड़क भड़क एक बहुत ही कमाल का अपकमिंग स्माटफोन जो की ओपो की तरफ से ओपो का रेनो 4 और 4 प्रो जो की चाइना में अभी दो दिन पहले ही लॉंच हो चुका है बहुत ही कमाल का है फर चनल को सब्सक्राइब लिए का बैल अकर्ण प्रेस के लिए क्योंकि से टेक्नालोजी अपडेट्स अन्बॉक्सिंग और फन वगर में चनल पे आपको मिलता रहता है सबसे पहले तो मैं आपसे बात करता हूं इसके लुक की तो लुक से तो मैं परसनली बहुत ही जदा इं रेनो ग्रो लेकर के लिखा हूँ उसके बाद में उपो की ब्रेंडिंग दी गई है तो बहुत ही कमाल का लुक दिया गया है और ग्लॉशी टाइप का फिनिस दिया गया और स्पार्क्लिंग टाइप का इफेक्ट हमें देखने को मिल जाता है इन फो बहुत ही कमाल का लुक 4.4 इंच का 3D AMOLED डिस्पेय हमें देखने को मिल जाता है, तोनों ही फोर में हमें almost same display देखने को मिल जाता है, size में थोड़ा बहुत का फरक है, रेनो 4 में हमें 6.43 इंच के दिया गया है, और 7 में 4 प्रो में 6.55 इंच का, तो मतलब डिस्पेय के size में ज़रा बहुत का फरक है, बाकी punch hole type के design में फरक है, रेनो 4 में हमें single punch hole camera देखने को मिल जाता है, और रेनो 4 में dual punch hole camera देखने को मिल जाता है, तो अब आप लोग सोच रहोंगे, 4 में single punch hole है, और उसके low edition में double punch hole है, तो हाँ ऐसा ही है, बट इसपेक जब आप आगे main camera के सुनेंगे, तो आपको जी हाँ, ऐसा ऐसा फरक दिया गया है, तो सबसे पहले तो मैं बात करता हूँ, इसके display के sizes वगर की तो बात कर लिया हूँ, बट हमें जो है, रेनो 4 pro में हमें 90 hertz का refresh rate देखने को मिल जाता है, वो हमें जो है, रेनो 4 में देखने को नहीं मिलता, HDR 10 plus का support दिया गया है, 4 pro में, साथ में 500 nits की brightness देखने को मिल जाएगी, 4 pro में, और साथ ही हमें देखने को मिलेगा, Corning का Gorilla Glass 6 का production देखने को मिल जाएगा, Front और Back दोनों ही, और दोनों फोन में देखने को मिलेगा, सेम चीज है, Glass और Front बैक और Back गलास दोनों ही, Corning Gorilla Glass 6 का production दिया गया है, Aluminium की framing देखने को मिल जाती, दोने ही फोन में, तो look बहुत ही कमाल का आने वाला है, और आप जानते है, Reno Series जो Oppo की होती है, वो बहुत ही top notch की देखने को मिलती है, और बहुत ही अच्छा response भी मिलता है Reno Series को, तो बहुत ही कमाल का effect आमें देखने को मिल जाता है, साथ ही मैं Qualcomm का Snapdragon 765G processor देखने को मिल जाता है, जो कि एक 5G processor दिया गया है, 7 nanometer based processor दिया गया है, तो performance की कमी कहीं से नहीं होने वाली, बहुत ही कमाल का option देखने को मिलेगा, एक 5G phone देखने को मिलेगा, क्योंकि अल्मोस्ट धीरे-धीरे सब कंपनिया जो 5G phone लांच कर दिया है, तो Oppo अब लांच कर दिया है, ओपो का 5G phone बहुत ही कमाल के लुक के साथ में आ गया है, अब मैं बात करता हूँ camera वगर की, तो Reno4 में हमें triple camera का setup दिया गया है, जिसमें 48 megapixel का main sensor देखने को मिल जाएगा, 8 megapixel का ultra wide है और 2 megapixel का depth sensor में देखने को मिल जाता है, बट वही अगर 4 pro की ब दिया गया है, 13 megapixel का telephoto lens देखने को मिल जाएगा, तो यार सच में telephoto lens और Oppo का जो camera है, सच में combination बहुत ही कमाल का होने वाला, performance बहुत ही कमाल की देखने को मिलेगी, साथ ही selfie camera के मैं बात करूँ, तो Oppo Reno4 में dual punch hole देखने को मिल जाता है, जिसके अंदर दिया गया है, 32 megapixel क जो main camera देखने को मिल जाता है, उसके साथ में 2 megapixel का depth sensor में देखने को मिल जाएगा, और वही अगर बात किया जाए हम single punch hole वाला जो की Reno4 Pro में दिया गया है, उसमें 32 megapixel का main camera ही देखने को मिल जाता है, तो selfie camera के मामले में मेरे खाल से जो है, मतलब better क्या कहें, जो थोड़ा बह बहुत ही कमाल का है, बाकी अदर specs वगर की बात करें तो इसमें हमें type C charging port वगर देखने को मिलेगा ही, और साथ ही जो है इसमें बैटरी दीगा ही, यह दोने ही phone में 4000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, फोर में 4020 mAh दिया गया है, तो 20 mAh क्या होता है, मतलब normal 4000 हमें दोन 100% charge कर देगा, साथ ही हमें जो है, दो चीज़ देखने को नहीं मिलता है, एक तो dedicated card slot देखने को नहीं मिलता है, साथ में jack port भी देखने को नहीं मिलता है, तो यह port वगर हमें देखने को नहीं मिलता है, साथ ही हम बात करते हैं, और भी इसके pricing वगर की, तो यह चाइना में ल रेनो फोर प्रो का जो 8GB, 128GB आएगा वो अल्मोस जो है 40,000 के आस पास पे फोन हमें देखने को मिलेगा हो सकता है 35,000 के आस पास में भी देखने को मिल जाए प्राइस हो सकता है थोड़ी सी कट डाउन कर दी जाए तो में भी जो है अब ये लॉंच होने के बाद ही पता बहुत ही जादा मेरेको एट्रेक्ट कर तो यह जो है साथ ही जो लाइक जो चरव क्रड़ी कर दिए-क सारी चैल पर आपनाा चैल को सब्सक्राइब कुझी सरकी टेकनोलोजी अप्डेट्स और अनबॉक्सिंग और फन वगर आपको मेरे चैनल पे मिलता रहता है तो मिलता ह लिवरे में आज के लिए धन्यवाद